Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ मेरा summer skin care routine कि मैं समर्स में किस तरीके से अपना स्किन केयर करती हूँ। और ये वीडियो मुझे करने के लिए मेरी एक सब्सक्राइबर ने बोला था जिनका नाम है ज्योति। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। और समर्स में आपको जो है स्किन केयर करना बहुत ज़रूरी होता है गाइज, because summers में जो है स्किन टैनिंग की बहुत प्रॉब्लम होती है। सो, इस वजह से आप हमेशा समर्स में खास करके अपना स्किन केयर जो है फॉलो करो। तो मैंने अपना स्किन केयर कर लिया है, एज you can see आप देख सकते हो मेरा स्किन पे कितना अच्छा ग्लो आया है। तो देख लेते हैं मैंने कैसे किया है अपना स्किन केयर। और वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल बटन को भी हिट कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सो यार let's get start with this video.
So face cleansing के लिए मैं यूज़ करती हूँ ये लोटस का jojoba face wash and I love this product guys. बहुत ज़्यादा अच्छा है ये फेस वॉश और ये एक्टिव मिली कैप्सूल के साथ में आता है। अगर आप देखोगे तो इसमें छोटे छोटे टाइनी बीड्स हैं जो कि हमारे स्किन को बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट बनाने का काम करते हैं और प्लस इसमें विटामिन ई भी है। विटामिन ई तो आप जानती हो हमारे स्किन एंड हेयर के लिए कितना बेनिफिशियल है। तो मैं अपने फेस को पहले अच्छे से थोड़ा गीला कर लूँगी, उसके बाद तो थोड़ी ही क्वांटिटी इसकी लेनी है, ज़्यादा नहीं लेनी है। तो थोड़ा सा लेके मैं अपने फेस को क्लीन कर ले रही हूँ। कुछ इस तरीके से जेंटली मसाज करना है आपको एक मिनट तक का। सो फेस को मैंने वॉश कर लिया है and moving on to the next step.
So now for the scrub I am using this again Lotus का एप्रिकॉट स्क्रब। पहले मैं अपने फेस को थोड़ा गीला कर ले रही हूँ, उसके बाद स्क्रब करूँगी। तो स्क्रब के लिए थोड़ी सी क्वांटिटी आपको लेनी है, you don't need too much more quantity. So as you can see कि मैं कितनी क्वांटिटी ले रही हूँ इसकी, और इसको लेकर फेस पर स्प्रेड आउट कर लूँगी और अच्छे से स्क्रब कर लूँगी। ये स्क्रब आपके स्किन में जितने भी नोज़ के अराउंड ब्लैक हेड्स होते हैं एंड वाइट हेड्स होते हैं अच्छे से रिमूव हो जाते हैं। फेस के साथ साथ आपको नेक पर भी अच्छे से स्क्रब करना है।
और जो मैंने ये scrub and face wash use किया है वो ऑल स्किन टाइप के लिए है। अगर आपकी dry skin and oily skin है तो भी आप यूज़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छे से स्किन पे वर्क करता है। एंड बायोटिक का भी स्क्रब मैं कभी कभार यूज़ कर लेती हूँ, वो भी मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। सो गाइज़ मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है। नाउ यू कैन सी कि कितना अच्छे से क्लीन हो गया है मेरा फेस।
फेस टोनर के लिए मैं यूज़ करती हूँ ये गुड वाइब्स का ग्रीन टी टोनर और ये मेरा सेकंड परचेस है। बहुत अच्छा है ये टोनर, इसमें से एक अच्छी सी अलग सी फ्रेगरेंस आती है जो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इसको मैं अपने फेस पर स्प्रे करके हाथों से इस तरीके से डैब डैब कर रही हूँ ताकि जो टोनर मैंने लगाया है वो स्किन में अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए। सो फेस मास्क के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये बायोटिक का मिल्क प्रोटीन फेस मास्क। तो इस, इसको मैं अपने फेस पर एंड नेक पर अच्छे से अप्लाई कर लूँगी ब्रश की हेल्प से। और इसका जो बायोटिक का वाइटनिंग एंड डीप पिगमेंटेशन वाला फेस मास्क आता है वो भी मुझे अच्छा लगता है बिकॉज़ वो ऑलमोस्ट पूरा ख़त्म हो गया था, तो इसलिए मैं ये वाला यूज़ कर रही हूँ। मैं ये भी यूज़ करती हूँ एंड थोड़ा टैनिंग की प्रॉब्लम हो जाती है तो मैं वो भी यूज़ कर लेती हूँ। अगर आपको ज़्यादा टैनिंग की प्रॉब्लम है तो आप बायोटिक का डीप पिगमेंटेशन वाला टैन रिमूवल वाला फेस पैक आता है, आप वो यूज़ कर सकते हो। तो इसको मैं अपने फेस पर एंड नेक पर अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। आफ्टर टेन मिनट्स के बाद मैं हल्का थोड़ा पानी लेकर इसको थोड़ा सा हल्के हाथों से मसाज कर ले रही हूँ। ये फेस मास्क पूरा ऐसा ड्राई नहीं होता, हल्का हल्का गीला ही रहता है, तो इसको टेन मिनट्स तक का मैं अपने फेस पर रखती हूँ। देन फिर मसाज कर लेती हूँ थोड़ा सा, आप देख सकते हैं। फेस को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ ये निविया सॉफ्ट का light moisturiser and I love this moisturiser guys. बहुत ही लाइट फील होता है फेस पर और इसमें विटामिन ई भी है, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप लैक्टो कैलेमाइन का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हो। आप सोचो कि समर है तो मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना ज़रूरी नहीं है, बट ऐसा नहीं है, आपको हर सीज़न में मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना ज़रूरी है। मैंने फेस को मॉइस्चराइज़ कर लिया है। अगर मैं बाहर जा रही हूँ तो मैं ये न्यूट्रोजीना अल्ट्रा शेयर की सनस्क्रीन अप्लाई करती हूँ, बट लॉकडाउन की वजह से फ़िलहाल तो घर पर हूँ तो मैं एलोवेरा जेल ही ज़्यादा अप्लाई करती हूँ फेस पर। तो इतनी सी क्वांटिटी लेकर अपने फेस पर मैं अप्लाई कर लूँगी। एलोवेरा जेल हमारी स्किन को बहुत ही सॉफ्ट बनाता है और प्लस ये हमारे फेस पर जो है प्राइमर का भी काम करता है। अगर आप स्किन केयर कर कर कोई भी मेकअप करते हो तो ये प्राइमर का भी वर्क करेगा। स्किन केयर करने के बाद लिप को भी मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़रूरी होता है, तो मैं यूज़ करती हूँ ये निविया का लिप बाम जो कि स्ट्रॉबेरी शाइन वाला है। सो, मैंने अपना स्किन केयर पूरा कंप्लीट कर चुका है, तो आप देख सकते हो मेरे फेस पर कितना अच्छा ग्लो आ चुका है गाइस। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा एंड कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। मैं मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.